तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Since और For के बारे में। ये एक व्यूअर की रिक्वेस्ट थी कि सर Since और For इन दोनों के बीच में कौन सा मुख्य अंतर होता है, तो उसके बारे में हमें बता दीजिए। तो ये वीडियो आपकी सिर्फ Since और For से रिलेटेड है। यदि आपको Since और For के बारे में नहीं पता है तो आज की वीडियो के बाद आपको किसी और वीडियो को देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए सबसे पहले हम देखेंगे For और Since, इनका आखिर मतलब होता क्या है। तो देखिए जो For है इसका यूज हम करते हैं समय अवधि के लिए, या फिर आप बोल सकते हैं टाइम ड्यूरेशन के लिए। जब आप किसी की टाइम ड्यूरेशन बताते हैं तो वहां पर आपको For का यूज करना है। अब जो आपका Since है वो होगा किसी निश्चित समय के लिए। निश्चित समय का मतलब है जो कि एक्यूरेट समय हो, यानी कि उसमें कोई भी खींचातानी नहीं हो सकती। आपको मैं आगे बताऊंगा, आपको उससे अच्छे से समझ में आएगा जब मैं आपको एग्जाम्पल्स दूंगा। अब देखिए फॉर, फॉर में हमने लिखा है, मैंने भी आपको बोला था कि ये सिर्फ टाइम ड्यूरेशन बताएगा, कितने घंटों से, कितने दिनों से, कितने महीनों से, कितने सालों से, कितने मिनट से। तो ये टाइम ड्यूरेशन है। जैसे कि दो घंटे से, यानी कि दो घंटे की टाइम ड्यूरेशन उसने मुझे बता दी। तीन दिनों से, तो तीन दिनों की टाइम ड्यूरेशन उसने मुझे बता दी। दो महीनों से, यानी कि दो महीनों की टाइम ड्यूरेशन से वो काम में लगा हुआ है या फिर कुछ कार्य कर रहा है। तो For आपको बताएगा टाइम ड्यूरेशन को, किसी भी चीज की हो उसकी टाइम ड्यूरेशन यदि आपको बतानी है तो आपको For का यूज करना है। लेकिन जो Since है ये मैंने आपको बताया था निश्चित टाइम को बताएगा, यानी कि एक्यूरेट टाइम को। जैसे कि दो बजे से, अब देखिए दो तो आपके दिन में एक ही बार बजते हैं, यानी कि दोपहर को दो बजे, या फिर सुबह दो बजेंगे या फिर दोपहर को दो बजेंगे, रात वाले दो होते हैं एक। या फिर इक्कीस तारीख से, जैसे कोई डेट बता देते हैं ना कि भाई वो पंद्रह तारीख से गया हुआ है, यानी कि वो एक्यूरेट टाइम बता रहा है मुझे बिल्कुल। तो जो For है वो एक्यूरेट टाइम ना बताकर आपको ड्यूरेशन को बताएगा, लेकिन जो Since है वो आपको एक्यूरेट इंफॉर्मेशन देगा, एक्यूरेट टाइम बताएगा। जैसे कि वो अप्रैल से गया हुआ है तो अप्रैल एक एक्यूरेट है पूरी साल का कि एक्यूरेट मंथ है। दो हज़ार सात से, दो हज़ार दस से, दो हज़ार बीस से, दो हज़ार बाईस से, ये सब भी एक्यूरेट है। और जो होते हैं मॉर्निंग, इवनिंग, आफ्टरनून, ये सब क्या है, ये भी एक्यूरेट है। पूरे दिन में एक ही बार मॉर्निंग होती है, एक ही बार आफ्टरनून आता है और एक ही बार इवनिंग और नाइट, सब कुछ जो है एक ही बार होता है पूरे दिन में चौबीस घंटों के अंदर। तो जो भी आपका निश्चित समय है उसमें आपको Since का यूज करना है, और जो आपका निश्चित समय नहीं है उसमें आपको यूज करना है For का। तो इस तरह से आप इन दोनों में डिफरेंस करोगे। तो चलिए मैं आपको एग्जाम्पल बता देता हूं। तो यहाँ पर मैंने एग्जाम्पल लिखा हुआ है, वह सुबह से खेल रहा है। तो देखिए यहाँ पर सुबह है, लेकिन यहाँ पर मैंने देखिए इसकी इंग्लिश बनाई है, he has been playing since, और उसके बाद मैंने For भी लगाया हुआ है, क्योंकि यहाँ पर जो सुबह है वो चेंज हो सकती है।
दो घंटे से, जैसे कि वह दो घंटे से खेल रहा है, वह तीन दिनों से खेल रहा है, वह दो महीनों से खेल रहा है, तो जब ऐसी बात आएगी तो यहाँ पर लिखना है आपको he has been playing for, उसके बाद two hours, three days, two months, इस तरह से बनाना है। और यदि ऐसा आए कि वह दो बजे से खेल रहा है, वह इक्कीस तारीख से खेल रहा है, वह अप्रैल से खेल रहा है, वह सुबह से खेल रहा है, शाम से खेल रहा है, तो यहाँ पर जब एक्यूरेट टाइम बताए तब आपको Since का यूज करना है। यानी कि अब आपको बोलना है he has been playing since. अब दो बजे है तो टू पी एम, ए एम जो भी आपको बोलना है, इक्कीस तारीख से है, अप्रैल से है, जो भी आपको लिखना है वो Since के बाद आपको लगा देना है। तो इस तरह से आपको इनका डिफरेंस समझ में आ गया होगा कि इनका क्या डिफरेंस है दोनों में। अब मैं आप सबके लिए एक एग्जांपल देता हूं जो कि आपको ट्रांसलेट करके कमेंट बॉक्स में बताना है। तो देखते हैं कितने बच्चे इसे अच्छे से समझ पाए हैं। तो वो है, वह दो घंटे से बोल रही है। तो इसको आपको ट्रांसलेट करके कमेंट बॉक्स में जवाब देना है और ये भी बताना है कि इसमें For लगेगा या Since लगेगा। तो आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जो है आप हमारी वीडियोस को देखते रहिए हमारे चैनल पर विजिट करके। तो आपको वीडियो कैसी लगी है जरूर बताइएगा, और यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और एक अच्छा सा कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you.